Hello guys, it's me SOURAV MANNA, welcome back to my channel. So finally BSc nursing basic, post basic and nursing ANM GNM वालों का सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग के रिगार्डिंग चॉइस फिलिंग चालू हो चुका है। लिंक भी अपडेट हो चुका और Seat Matrix भी जारी कर दिया गया है। परसों मैंने आपको बताया था कि बाईस तारीख को जारी कर सकता है, या तो अगर डिले हुआ तो तेईस नहीं तो चौबीस तारीख को हो सकता है, ठीक है। लेकिन बाईस तारीख को ही अपडेट हो चुका है, है ना। तो लिंक भी अपडेट हो चुका है। तो मैं आपको बता दूं कैसे आप चॉइस फिलिंग करोगे, है ना, कहाँ पे आपको मिलेगा, और Seat Matrix में आपको बताऊंगा कि कितना कॉलेजेस में भी कितना सीट्स अभी अवेलेबल है, ठीक है। तो देखिए, जब सबसे पहले आपको jcece के वेबसाइट में आना, यहाँ पे आपको दिख रहा है click here for all online counselling jceceb 2021, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस दिखने को आएगा, जहाँ आप यहाँ पे आप आओगे तो यहाँ पे दिख रहा है second round of online counselling for admission in ANM GNM 2021, ठीक है। और second round of online counselling for admission BSc nursing basic and post basic click है, ठीक है। सेम प्रोसेस जैसा आपने फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में किया था, second second round of counselling में भी वही सेम प्रोसेस है। पैसा पेमेंट करके आपको चॉइस फिलिंग वगैरह करना है, एडिट वगैरह करना हो। अगर आपका पहले से चॉइसेस रहेगा तो उसको आप एडिट वगैरह कर सकते हो, या तो आप ऐड भी कर सकते हो, ठीक है। बात करते हैं <clears throat> BSc वा, नर्सिंग वालों का। तो नर्सिंग वालों को तो पता ही है कि पहले से ही चॉइस रहता है, सिर्फ आपको पेमेंट करना होता है। जैसे आपने फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में किया था, वैसे सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग में सेम प्रोसेस रहेगा, है ना। अब बात करते हैं Seat Matrix को लेकर। पहले anm gnm का मैं दिखाता हूँ कि कितना सीट्स अभी अवेलेबल है, ठीक है। तो देखिए, ये आपका सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग का Seat Matrix. जैसे कि आपको पता है एएनएम में टोटल दस कॉलेज है, ठीक है। दस कॉलेज, इसमें से तो दस कॉलेज में से टोटल सीट्स की बात किया जनरल वालों के लिए जो यूआर सीट है टोटल आपका 53 सीट्स है, ठीक है। जिसमें से पलामू में पाँच है, रांची में छः है, गिरिडीह में तीन है, वेस्ट सिंहभूम में आठ है, धनबाद में पाँच है, देवघर में छः है, दुमका में तीन है, हजारीबाग में सात है, सिमडेगा में छः है, ठीक है। और ईस्ट सिंहभूम में चार, मतलब टोटल मिलाकर आपका 53 सीट्स अवेलेबल है। एसटी में टोटल 32 सीट्स अवेलेबल है, बारह में टोटल आपका सॉरी एससी में आपका बारह सीट्स अवेलेबल है, ईडब्ल्यूएस में आपका टोटल 15 सीट्स अवेलेबल है, बीसी टू में आपका टोटल नौ सीट्स अवेलेबल है और बीसी वन वालों का वालों के लिए सिर्फ छः सीट्स अवेलेबल है एएनएम वालों के लिए, ठीक है। तो जो जितने भी अच्छे रैंक वाले स्टूडेंट्स हैं जिनको कॉलेज नहीं मिला था वो लोग भी अप्लाई कर सकता है, या तो <clears throat> जिनको कॉलेज पसंद नहीं आया लोकेशन के हिसाब से और वो ट्राई करना चाहते हैं सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए <clears throat> सॉरी, वो लोग भी अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो खूब से खूब समझ जाइए, दो सौ तक रैंक जिसका भी है आराम से मिल जाएगा। दो तीन सौ तक रैंक जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो लोग अपना चॉइस फिलिंग ज़रूर कीजिए, आपको मिल जाएगा, ठीक है। बात करते हैं जीएनएम वालों के लिए। जीएनएम में सिर्फ तीन ही कॉलेज है जैसे आपको पता है, जिसमें से जनरल वालों के लिए दस सीट अवेलेबल है, एसटी वालों के लिए ग्यारह सीट है, एससी वालों के लिए तीन है, ईडब्ल्यूएस का सिर्फ एक ही सीट बचा हुआ है। अगर जो कोई भी जीएनएम वाले स्टूडेंट्स है और ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं उनको एक ही मिलेगा सीट, ठीक है। जो बीसी टू से बिलोंग करते हैं उनका तीन सीट है और जो बीसी थ्री से बिलोंग करते हैं उनका तीन ही सीट अवेलेबल है, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया anm gnm वालों का Seat Matrix को लेके।
बात करते हैं बीएससी नर्सिंग वालों के लिए, तो यहाँ पे जैसे कि आपको पता है सिर्फ नर्सिंग कॉलेज एक ही कॉलेज रिम्स रिम्स है ना बीएससी नर्सिंग का, जिसमें से टोटल सीट कितना अवेलेबल है, पंद्रह सीट अवेलेबल है, जिसमें से जनरल का आठ सीट अवेलेबल है, ईडब्ल्यूएस में एक, बी सी टू में एक, बी सी वन में एक, एस टी में दो और एस सी में दो। तो जो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आठ सीट अवेलेबल है, तो थोड़ा बहुत चांसेस है, थोड़ा बहुत चांसेस है, ठीक है। ई डब्ल्यू एस में एक है, बी सी वन में, बी सी टू में बहुत ही कम चांसेस है, सिर्फ एक एक सीट बचा हुआ है, है ना। और जिन जिसका भी रैंक बहुत ही अच्छा है, अगर वो सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए अप्लाई करता है, अगर उनको कॉलेज नहीं मिला और अगर सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए अप्लाई करता है तो उनको पहले ही मिल जाएगा, ठीक है। और एस टी एस सी में सिर्फ दो ही सीट बचा हुआ, ठीक है। और जो बेसिक, जो पोस्ट बेसिक वालों के लिए इसमें टोटल पाँच ही सीट है, जिसमें से जनरल वालों के एक है, ई डब्ल्यू एस का तो दो सीट है, E B C one, B C two, B C two में तो सीट है ही नहीं, बी सी वन में सीट है एक और एस टी में एक सीट बचा हुआ, ठीक है। तो पोस्ट बेसिक में भी थोड़ा कम चांसेस है और बेसिक में भी थोड़ा बहुत चांसेस है मिलने का, ठीक है। तो आप लोग चॉइस फिलिंग कई कीजिएगा, सेम प्रोसेस रहेगा, आपको क्लिक here में क्लिक करना है, करने के बाद आपको अपना आईडी और पासवर्ड डालना है, जैसे आपने फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में डाला था। और फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में जो आपका आईडी और पासवर्ड मिला था चॉइस फिलिंग के टाइम, वही आपको डालना है। डालने के बाद वहाँ पे आपको माई एप्लीकेशन का फॉर्म ऑप्शन दिखेगा, फिर आपका प्रीव्यू का ऑप्शन देगा, फिर मेक पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा और, और चॉइस फिलिंग का ऑप्शन देखेगा। ये अभी मैं anm gnm का बात कर रहा हूँ, जो anm gnm का चॉइस फिलिंग करेंगे उनको वहाँ पे माई एप्लीकेशन का फॉर्म दिखेगा, प्रीव्यू का फॉर्म दिखेगा, मेक पेमेंट का फॉर्म दिखेगा, ऑप्शन दिखेगा और चॉइस फिलिंग का ऑप्शन दिखेगा और अलॉटमेंट लेटर का ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। तो अलॉटमेंट लेटर अगर आप ओपन करोगे तो कुछ दिखेगा नहीं, और अगर आप चॉइस फिलिंग में ओपन करोगे कुछ दिखेगा नहीं। जब तक आप पेमेंट नहीं करोगे तब तक आप चॉइस फिलिंग नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो पहले आप पेमेंट कीजिएगा टू फिफ्टी रुपीज़, तब जाकर आप पेमेंट सॉरी आप तब आप जाकर आप चॉइस फिलिंग कीजिएगा, ठीक है। और सेम प्रोसेस बीएससी वालों के लिए भी है। सबसे पहले आपको जब आप लॉगिन करोगे तो आपको माई एप्लीकेशन, प्रीव्यू और मेक पेमेंट का ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। तो जो स्टूडेंट जिन तो, तो जो स्टूडेंट जो लोग बीएससी नर्सिंग के का जो चॉइस फिलिंग करेंगे, सबसे पहले जब आप लॉगिन करोगे तो लॉगिन करने के बाद एक बार आप माई एप्लीकेशन में ओपन कीजिएगा, करने के बाद देखिएगा कि आपको एडिट करने का कोई ऑप्शन मिल रहा है कि नहीं। अगर एडिट करने का ऑप्शन मिला तो कर लीजिएगा, नहीं मिल रहा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। फिर करने के बाद पेमेंट करके आप अपना चॉइस फिलिंग कर लीजिएगा, ठीक है। एडिट मतलब क्या, अगर कोई भी अगर डॉक्यूमेंट्स वगैरह अगर एडिट करना हो तो आप एडिट कर सकते हो, है ना। और ज़रूरी नहीं है कि हाँ सबको करने को मिलेगा, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ज़रूरी नहीं है कि सबको मिलेगा। जिनको दिख रहा है कि हाँ एडिट करने का मौका मिल रहा है तो एडिट कीजिएगा, और नहीं मिल रहा है मौका तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आराम से आप अपना चॉइस फिलिंग कीजिएगा, ठीक है। अब लगातार फिर क्वेश्चन करने मत चालू चालू हो जाएगा कि सर मेरे को एडिट करने का ऑप्शन नहीं मिला है फॉर्म वगैरह, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो जाइए चॉइस फिलिंग कीजिए और पेमेंट करके अपना सिलेक्शंस डाल दीजिए, ठीक है। और वही सिलेक्शन रखिएगा जो आप करना चाहते हो, ठीक है। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो को अच्छा लगा वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.